आज की वीडियो में हम DNA के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे और यह वीडियो देखने के बाद आपके जितने भी डाउट्स हैं DNA के स्ट्रक्चर को लेकर वो सब ही क्लियर हो जाएंगे ठीक है अगर कोई डाउट होता है तो आप मुझसे कॉमें सेक्शन में पूछ सकते हो तो चलो स्टार्ट करते हैं DNA is made up of two helical chains DNA किसका बना है दो helical chains का बना है यह दो strands है DNA के ठीक है एक इधर coil हो गया एक यह coil हो गया जब दोनों strand आपस में coiling करते हैं तो वो क्या बना लेते हैं helical structure बना लेते हैं तो DNA किसका बना है two helical chains का एक यह यह वाला strand हो गया एक यह वाला strand हो गया ठीक है coil around the same axis, same axis पे वो coil करते हैं it means देखो यह वाला strand भी यहाँ पे coiling कर रहा है मतलब coil हो रहा है और यह वाला strand भी इसी axis पे ही coil हो रहा है two form a right-handed double helix double helix बनाते हैं यह same axis पे coil हो के double helix बनाते हैं clear अब यह देखो इस structure को अगर हम बढ़ा करके देखे तो यह structure कुछ हमारा ऐसा दिखेगा इतना part उन्होंने यहाँ पे widen करके दिखा रखा है ठीक है अगर हम इस structure को बहुत ध्यान से देखें तो यह क्या है phosphate यह sugar यह phosphate यह sugar यह phosphate यह sugar यह phosphate यह sugar ठीक है यह आपस में क्या है connected है और हर sugar के साथ क्या attach है एक base attach है ठीक है यह हम पढ़ते भी आ रहे थे कि जो DNA है वो तीन कॉम्पोनेंट से मिलकर बना है क्या क्या फॉस्फेट नाइट्रोजिनस बेस और शुगर अगर हम इसको simplify करें structure को तो यह कुछ हमारा ऐसा बन जाएगा phosphate शुगर फॉस्फेट शुगर फॉस्फेट शुगर फॉस्फेट ठीक है और हर sugar के साथ क्या attach है base attach है जैसे यह हो गया एडिनन और यह हो गया हमारा थाइम यह क्लियर अब इसी structure को हम और simplify view में और अच्छे से समझते हैं देखो यह रहा यह हो गया हमारा फॉस्फेट यह हो गई हमारी शुगर और यह हो गया हमारा base attach ठीक है इस एक फॉस्फेट शुगर और base को हम क्या बोलते हैं इस एक structure को इस एक monomer को हम बोलते हैं nucleotide ठीक है तो polynucleotide की chain है मतलब ऐसे ही बहुत सारे nucleotide मिलके क्या बनाते हैं DNA बनाते हैं समझकर एक को बोलते है nucleotide और बहुत सारे हो गई polynucleotide तो DNA is a chain of polynucleotide clear अब देखो यहाँ पे और क्या है इस structure में bond 2 nucleotide एक nucleotide हमारा यह ओ गया ठीक है और एक nucleotide हमारा यह ओ गया यह दोनों ही nucleotide आपस में जिस bond से connected रहते हैं उसको हम phosphodiester bond पोलते हैं ठीक है और basis के बीच में, जैसे यहां पर साइटोसन और ग्वानन है, तो बेसिस के बीच में जो बॉन्ड बनते हैं, जो दोनों स्रांड को जोडने का काम करते हैं, वो कौन से बॉन्ड होते हैं, हाइड्रोजिन बॉन्ड होते हैं, यहां पर स्कमाप अब यहां पर शुगर आएगा ठीक है, एड्री प्राइम कार्बन उफ एज्जेसंट स्यूगर, देखो यह हमने अभी देखा कि शूगर और यह फॉसफेट, शूगर फॉसफेट, यह आपस में कैसे चयूप्प भाश्यूगर रहते हैं, यह हम इस से समझ ठीक है, दो शुगर के बीच में क्या प्रेसंट है, एक फॉस्फेट प्रेसंट है, क्लियर, ये आपस में कैसे चनेक्टेड रहते हैं, एक शुगर के तो वो फाइफ प्राइम कारबन से चनेक्ट रहेगा, और उसके पास वाले जो एजसेंट शुगर है, उसका वो थ्री प् यह नाइट्रोजिनस बेस है और यह है हमारा फॉसफेट अब यह देखो कि पेंटो शुगर है यह मेंज फाइफ कार्बन होंगे वान टू फॉर फाइफ यह लेबल कर रखा है यह अब देखो उसने क्या कहा यहां पे कि जो फॉसफेट है एक शुगर से तो वह फाइफ प्र से चाइच होगा यह आप़ देखो यह फॉसुगर से तो वह किस से अचाइच है फाइफ प्राइम कार्बन पर यहनी वुफ्थ कार्बन से चाहिए और दूसरे सीघ फॉसरे से चाहिख फाइच है थीरृर्ड कार्बन से ुम्लियर यही था इस पॉैंट का मतलब और दो न नुकलियोटाइड बाइंड तो थी प्राइम ऑक्सिजन ऑफ दी एडजेसेंट नुकलियोटाइड जो फोस्फेट ग्रूप है वो थी प्राइम कार्बन जब अभी हम इस शुगर के डिटेल स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह जो थर्ड कार्बन पे भ घू बोलता है मॉनोमर क्या है यह सिर्फ अगर हम इस एक यूनिट की बात करें तो यह मारा मॉनोमर हो गया झाफ डिनेक है एक हम अंके हम क्या बोलते हम डी ऑक्सिराइबवन्यू क्यों बोलते है दिय औक्सी राइब्होनीकलियोटाइट Advisor अधिन इसलिए बोलता है क्योंकि इसमें दी औक्सी राइब्होन शुगर मर्त सेचिया बरजसा देखो, यह नहीं देशन दिधन देक़ कहां इसमें क्या है सेकंड कारियूबं पर हाय्ड्रॉ kalian भेख Bali I प्रेजन इनल में एंगे हाइडरोकसल ग्रूप सेकंड कारभन पर ए Şimdi में की वज़े से हम इसको क्या बोलत fått दी ऑकसी ॐ है चीए और यहाँ पर हाइड्रोकसल ग्रूप प्रेजन डहाँ में इसलएं प्राइम कार्बन का ऑक्सिजन कौन सा है यह वाला है डीने को हम डी ऑक्सिर आइबो न्यूक्लिक आसिट भी इसलिए बोलते हैं क्यों क्योंकि उसकी शुगर में सेकिंड कार्बन पे हाईड्रॉक्सिल ग्रोप अपसेंट होता है नेक्स्ट देखो अब पर्टिकुलर प्यूरिन बेस प्यूरिन कौन कौन से होते हैं हमारे दो प्यूरिन होते हैं एडिनन और ग्वानन ठीक है पर्टिकुलर प्यूरिन बेस किसके साथ बाइंड करेगा हाईड्रोजन बॉंड के साथ एक पर्टिकुलर पाइरमेडेन बेस क के साथ और गौनेन हमारा 3 hydrogen bond बनाता है cytosyn के साथ Adenin और गौनेन क्या है, purins है और thymine and cytosyn हमारे pyrimidines हैंMaar Adenin और guanine, purins और pyrimidines हम क्यों बोलते है,Adenin और quwanin में, अगर इनका structure देखे First मैं इंट्रोडक्शन में बता चुकी हूं एडिनेल और गवानिन में डबल रिंग प्रेजेंट होती है जबकि थाइमीन और साइटोसेन में सिंगल रिंग प्रेजेंट होती है the distance between each turn is 3.6 nanometer each turn हर turn के बीच में जो distance होता है वो कितना होता है 3.6 nanometer का देखो एक turn ये रहा दूसरा turn ये रहा ठीक है इन तोनों के बीच का जो difference होगा वो कितना होगा 3.6 nanometer there are 10.5 nucleotides per turn हर turn के बीच में कितने nucleotides present होंगे 10.5 nucleotides it means कि अगर हम सिर्फ इस turn की बात करें तो इस में कम से कम अगर मैं इसको draw करूं wait, देखो ये ऐसे हो गया ये ऐसे हो गया तो ये एक turn हो गया बीच का इस में कम से कम कितने nucleotides present होंगे एक turn पे 10 nucleotides present होंगे समझ गए regularity of helical structure forms repeating and alternating spaces called major and minor group जो ये helical structure होता है DNA का वो दो टाइप के spaces का formation करता है major group और minor group कैसे? देखो ये helical structure है DNA का ठीक है? यहाँ पे space कम है मतलब यहाँ पे space ज़ादा है और यहाँ पे देखो space कम है ठीक है? तो जहाँ पे space ज़ादा होता है उसे हम major group बोलता है जहाँ पे space कम होता है उसे हम minor group बोलता है और यह ऐसे ही पूरे DNA में यह spaces रहते हैं और alternating form में रहते हैं alternating form in the sense कि major groove, minor groove, major groove, minor groove इस तरह से ही रहेगा ऐसे नहीं होगा कि major groove आ गया फिर से major groove आ गया, then minor groove आ गया, फिर major groove आ गया फिर से major groove आ गया, ऐसा नहीं होता alternating form में ही रहते हैं कि major group, फिर minor group, major group, minor group, clear? These groups act as base pair recognition and binding site for protein. इस point को समझने के लिए न, जब आप आगे videos देखोगे, तो वहाँ पर यह points जादा अच्छे से समझ आएगा. इन groups का काम क्या होता है? Base pair recognition का और protein binding, मतलब protein को bind करने के लिए site provide करने का, clear? Okay, that's all for today. अगर कोई भी doubt होता है, तो आप मुझसे comment section में पूछ सकते हो. Bye-bye. Bye-bye. झाल झाल